मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है।
बजट डे, इस दिन का इंतज़ार ट्रेडर्स को काफ़ी रहता है। इस दिन का नॉइज भी काफ़ी होता है ट्रेडर्स के बीच में एंड सभी को इंतज़ार था एक खुशखबरी का, स्पेशली F&O Traders के बीच में, वो मिल ही गया। STT बढ़ गई है और Short-Term Capital Gain Tax भी बढ़ गया है। तो दोनों ही चीज़ें से अब रिटेल जो ट्रेडर्स है उसको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होने वाला है। सो रिटेल ट्रेडर्स अभी तक नुकसान कर रहे थे, अब टैक्स बढ़ जाने से वो प्रॉफिट करेंगे। ओके, सो ये एक माइंडसेट है एंड इसके ज़रिए चीज़ें आगे बढ़ रही है। तो आशा करता हूँ कि टैक्स बढ़ने से आने वाले समय में रिटेल पार्टिसिपेंट, जो भी रिटेल पार्टिसिपेंट्स है जो F&O में trading करते हैं उनका प्रॉफिट बढ़ेगा, वो प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनेंगे। खैर इस पे बात ही क्या करूं, मुझे तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट को ऐसे इंडिविजुअल को ढूंढना चाहिए जो अच्छा अर्निंग कर सके एंड उसको बंधुआ मजदूर बना लेना चाहिए और उसको दो टाइम का खाना पानी देना चाहिए, दो सेट कपड़े देने चाहिए और बोलना चाहिए बेटा तुम खटो, काम करो, जितना तुम कमाओगे वो सारा मैं ले लूँगा, तुमको दो टाइम खाना और दो सेट कपड़े दूंगा। ऐसा ही दिन कर दे तो अच्छा हो, इस तरह से तो जिया नहीं जाता। खैर कोई बात नहीं, अपने जब भी F&O में trading करते हैं तो मैंने बार-बार बोला है कि जो रिटेल पार्टिसिपेंट उसका तरीका भी गलत है F&O में trading करने के लिए, इस कारण से नुकसान करता है। ऑल्दो वीकली एक्सपायरी आने के बाद से ये ज़्यादा नुकसान बढ़ा है लोगों में, क्योंकि वो वीकली एक्सपायरी में ट्रेड करते हैं बिना कुछ जाने समझे, तो उसको बंद करना चाहिए, उसको नहीं बंद करके टैक्स बढ़ाया गया है। खैर <clears throat> सो एक अप्रोच अगर optionstrading में रखें ना, जहाँ पे आपको प्रॉपर नॉलेज भी है, आप रिस्क को मैनेज करना जानते हैं, आप अकॉर्डिंगली पोजीशंस ले रहे हैं, तो आपको लॉस उस तरह से नहीं होता है जिस तरह से रिटेल पार्टिसिपेंट जो नॉर्मली कॉल बाई कर लेता है, पुट बाई कर लेता है, उस तरह से होता है। जैसे एक, अ, दिखा रहा हूँ कि जस्ट अपने ये ट्रेड एंटर किए थे एंड अकॉर्डिंगली ये जो ट्रेड एंटर अपने किए थे ये करीब करीब किए थे, मैं दिखा दे रहा हूँ आपको, ये ट्रेड एंटर किए थे 28 जून को और इसमें एक एडजस्टमेंट्स हुआ था नाइन्थ जुलाई को। ओके, तो ये ट्रेड काफ़ी पहले लिया गया था, करीब एक महीने पहले। एंड, uh, ये ट्रेड जो लिया गया था उसमें अभी ये स्थिति है जहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि काफ़ी एक बड़ा जोन है। Let's say अभी भी 24,900 से 100 से लेके 23,700 तक, एंड अकॉर्डिंगली इसमें प्रॉफिट अभी जो हो रही है वो करीब करीब 4,59,000 का हो रहा है। इसमें कैपिटल जो है 47 लाख, तो मैं मान लेता हूँ कि 50 लाख डिप्लॉयड है इसमें, एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पे 4,59,000 की प्रॉफिट बन रही है। इसमें एक द, एक दफ़े एडजस्टमेंट भी करना पड़ा है। और इस ट्रेड को रखने का पर्पज़ ये भी था कि जैसे Budget है उसमें क्या था कि अपने को पता था कि जैसे ही बजट एंड होगा तो वीक जो है आईवी जो है ड्रॉप होगी। एंड अकॉर्डिंगली वेगा अगर नेगेटिव स्ट्रैटेजी है तो आप उसको होल्ड कर सकते हैं। तो ये ट्रेड जो था वो वेगा नेगेटिव था, थीटा पॉजिटिव था। यही दोनों चीज़ चाहिए था कि अगर बजट के बाद, बजट के इवेंट के बाद भी आपको ट्रेड को रखना है तो वो क्या होना चाहिए, क्योंकि बजट के बाद तो इंडिया विक्स आईवी गिरेगी ही, ये आप सभी को पता है, एंड अकॉर्डिंगली समय गुजरेगा ही। तो अगर आपने वेगा नेगेटिव और थीटा पॉजिटिव ट्रेड एंटर करके रखे तो ज़्यादा फायदेमंद होता है और एक बड़ा रेंज रहे तो, तो इस तरीके से इस ट्रेड को रखा गया था एंड अकॉर्डिंगली इसमें काफ़ी अच्छा रिटर्न बन रहा है परसेंटेज टर्म में भी और रिस्क रिवॉर्ड वाइज भी इसमें मेरा जो जोन है वो काफ़ी बड़ा है। तो इस तरीके से अगर ट्रेड को कोई मैनेज कर, करता है तो इसे आप शांति से मार्केट में रह भी सकते हैं। जैसे 400 पॉइंट गिर गया अचानक से, जब भी वो Short-Term Capital Gain का वो सब चल रहा था उस वक्त मार्केट आराम से nifty गिरी, तो इसमें इतना नीचे रेंज था कि कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि ठीक है तो आराम से ट्रेड है, होल्ड है, कोई इशू नहीं है। सो इस कारण से इस तरह से अगर कोई ट्रेड करता है, अब जाहिर सी बात इस ट्रेड का नाम हम लोग धमाल रखे हुए हैं, ये स्ट्रैटेजी धमाल है जो हम लोग डेरपो में कवर करते हैं, उसमें कैसे कब लेता है, क्या कब क्या एडजस्टमेंट्स करना है वो सारा बताते हैं। सो अकॉर्डिंगली उसी के आधार पर इस ट्रेड को लिया गया था एंड अकॉर्डिंगली इसमें ये प्रॉफिट हो रही है और इतना अच्छा रेंज बन रहा है और इसमें संभालना भी पड़ता है, एक दफ़े एडजस्टमेंट भी करना पड़ा है। सो इस तरीके से अगर कोई सही मायनों में किसी को ट्रेड करना है ऑप्शंस में, यानी समझ के, सोच समझ के रिस्क के साथ, और कैसे हम रिस्क को मैनेज करेंगे, उसमें क्या रिस्क है उसको जानेंगे एंड अकॉर्डिंगली हम ट्रेड लेंगे, तो जाहिर सी बात है वो जो रिटेल पार्टिसिपेशन लॉस कर रहा है उसमें उसका भी गलती है, बिना कुछ जाने समझे ट्रेड नहीं करना चाहिए ऑप्शंस में। तो इस तरह से आप बना सकते हैं, बट वही बात है कि जो छोटे रिटेल पार्टिसिपेंट्स हैं जो बिना कुछ जाने समझे ट्रेड ले रहे थे, उसके कारण से जो अच्छे ट्रेडर्स थे, जो ठीक ठाक ट्रेड कर रहे थे, उसको भी ये टैक्स का बर्डन जो है वो झेलना पड़ेगा। एंड अकॉर्डिंगली आप अर्निंग करो तो ट्वेंटी परसेंट दे दो, STT भी बढ़ा दिया है और भी खर्चे हैं, एंड उसके बाद जो बचता है उसमें ट्वेंटी परसेंट ले लो और जो लॉस होता है वो आपका है। तो इस तरह से फिर कैसे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनेगा कोई भी पता नहीं। सो, एक ये चीज़ है जिसके आधार पे आपको सोच समझ के ट्रेड लेना चाहिए एंड अकॉर्डिंगली इस तरह से आपका प्रॉफिट भी बनता है। साथ ही साथ अगर मान लीजिए कि हम इंट्राडे में है और जनरली मेरा देखा हुआ है पास्ट में कि भाई ठीक बजट के पहले जो एग्रीकल्चरल सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक्स होते हैं, छोटे मोटे स्टॉक्स होते हैं, वो अचानक बढ़ जाते काफ़ी ज़्यादा और एक हफ्ते पहले से बढ़ना स्टार्ट कर देता है एक्सपेक्टेशन में कि एग्रीकल्चर सेक्टर में कुछ एक बड़ा अनाउंसमेंट होगा, कुछ भी होगा बजट में, इस कारण से। एंड मैंने देखा है कि बजट के दिन अगर ऐसा कुछ नहीं आया ना तो धड़ाम धड़ाम गिरते भी है।
सो अकॉर्डिंगली ये मेरा पास्ट एक्सपीरियंस है कई सारे बजट इवेंट्स का। सो हमने क्या किया सुबह में, ऐसे ही, मतलब इसका कोई रिसर्च से कोई मतलब नहीं है, मैं बता दूं पहले, ये जस्ट पास्ट एक्सपीरियंस के आधार पे मैंने क्या किया कि भाई जैसा आप देख पा रहे हैं धानुका है, इजी माई ट्रिप है। अब इजी माई ट्रिप है, ये ट्रैवल से रिलेटेड है, देखा कि पाँच परसेंट बढ़ा हुआ है, अननेसेसरी, क्या तो नाचेगा पता नहीं। तो ये हमने क्या किया कि ये हालांकि गिरा भी नहीं, मज़े की बात ये है, तो कोई बात नहीं, तो इसको हमने कर दिया। उसके बाद कावेरी सीड्स था तो इसको हमने सेल कर दिया, धानुका को सेल कर दिया। अकॉर्डिंगली यहाँ पे हमने D L F future short किया होता कुछ दिन पहले, सो इसमें तो ज़्यादा नहीं आया, बट ये जो दो शेयर्स है धानुका और आ, कावेरी सीड, जो दोनों ही आज के दिन किया एंड अकॉर्डिंगली इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट अपने आ, आया, two lakh twenty seven thousand आ गया इसमें जस्ट बजट के दिन। खैर, तो इसको मैं ज़्यादा उस तरह से नहीं बताना चाह रहा हूँ क्योंकि इसमें कोई रिसर्च शामिल नहीं है, जैसे मैंने बताया जस्ट पास और ऑब्जर्वेशन के आधार पे बजट का दिन था, क्या करें, देखें कौन कौन सा शेयर्स एग्रीकल्चर सेक्टर का अननेसेसरी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है और पास्ट में काफ़ी बढ़ा है, सो अकॉर्डिंगली उसको जाके शॉर्ट कर दिया एंड इंट्राडे लेवल पे और फिर बाई कर लिया नीचे। सो इस तरीके से चीज़ें जो है वो बजट के दिन गई। सो चलिए, बजट डे ओवर हो गया है, नॉइज ख़त्म हो गई है एंड फिर से नॉर्मल वही trading स्टार्ट होगी, तो आप लोग एंजॉय कीजिए।